थोड़ी यार दरिया होता था पहले पानी बहुत आता था फिर सूख गया। कुछ दिख चुके हैं जिनसे हम
नहीं नहीं यार कुदरत के नज़ारे। और
so hello and welcome guys welcome back to my YouTube channel. तो आज आप देख सकते हो मेरे पीछे कि हम आ चुके हैं आज shaalkai में घूमने के लिए, जो कि tosamadan से थोड़ा ही नीचे पड़ता है। फ़िलहाल यहाँ के नज़ारे आप देख के मतलब आपका दिल खुश हो जाएगा, झूम उठोगे आप कि यहाँ की जो खूबसूरती है, यहाँ का जो माहौल है वो कितना प्यारा है। फ़िलहाल मैं यहीं पे घूमूंगा थोड़ा बहुत और आपको भी दिखाऊंगा कि यहाँ का माहौल कैसा है, यहाँ की खूबसूरती कैसी है और यहाँ का कि जंगल कैसा है वो भी दिखाऊंगा। और वो शाल कहीं बोलते हैं इसको, जो शाल मिलने इसको बोलते हैं यार, फोक्स नहीं होता उसको बोलते हैं शाल। और कहीं मतलब पत्थर, और हम ट्राई करेंगे आज उस पत्थर को ढूंढने की और आपको भी दिखाऊंगा कि वो कैसा पत्थर है जिस पे आपने मूवीज़ में देखा होगा कि जब वो फोक्स अपने मतलब कोई राजा होता था उनका, तो वो एक पहाड़ पे जाके आवाज़ देते थे। वैसा ही हो सकता है, वैसा ही पहाड़ हो, तो ढूंढने की ट्राई करेंगे, आप वीडियो में बने रहना। तो सो फ़िलहाल करते हैं स्टार्ट हम अपने जंगल से, जो कि यहाँ का आप देख सकते हो। और मतलब यहाँ से थोड़ी थोड़ी यार दरिया होता था पहले, पानी बहुत आता था, फिर सूख गया है वो कि जो इस ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हुआ है। फ़िलहाल ये नज़ारे यार जंगल का मतलब कितना प्यारा लग रहा है यहाँ का। और इसके पीछे जो कि है वो दूध पथरी भी है, वहाँ भी जाएंगे हम कभी ना कभी, ज़िंदगी रही तो। फ़िलहाल यहाँ का, और यहाँ से नीचे वो सुनने में आया कि वो नीचे वो पत्थर, वहाँ भी जाने की ट्राई करेंगे हम। फ़िलहाल यहाँ से आप देख लीजिए यहाँ का मतलब कितना प्यारा लग रहा है। सो, आज आया था मैं इधर अपनी फैमिली के साथ घूमने के लिए और पापा ने बोला कि नीचे वो पत्थर है, तुझे वो भी दिखा दूंगा, और मैं मुझे देखने को मिलेगा तो मैं आप लोगों को भी दिखा दूंगा। फ़िलहाल जा रहे हैं वहीं थोड़ा नीचे और उसी पत्थर की ओर। यहाँ से हम नीचे जा रहे हैं। यार खूबसूरती देख लीजिए यार, मतलब वो ट्रैकिंग, यहाँ पे ट्रैकिंग के लिए भी आए थे लोग, जो कि अभी हमारे सामने से आगे आगे गए। थोड़ा हम जब आ रहे थे तब वो वापस गए। सो जा रहे हैं हम तलाश में भेड़िए के पत्थर की। फ़िलहाल यहाँ पे मुझे पेड़ दिखे, पता नहीं यहाँ पे है क्या, मतलब गोल प्रकार से छह पेड़ लगे हुए।
हमें डायरेक्शन तो पता नहीं, लेकिन हाँ सामने हमें कुछ दिख चुके हैं जिनसे हम डायरेक्शन पूछ सकते हैं। यहाँ से नीचे आप लोग देखें।
डब्बा
वाह यार, क्या खूबसूरत है।
बड़ा सारा
हरियाली यार, कितनी हरियाली है यहाँ पे। सो इनसे हमने रास्ता पूछ चुका और हमें मिल चुका है रास्ता कि यहाँ यहाँ से थोड़ा सी दूर अब तो पहुँचने वाले हैं हम। सो चल रहे हैं अभी भी पत्थर की तलाश में हम, हो सकता है मिल जाए। वैसे ना मिलना किसमें है। सो इस रास्ते से हम नीचे जा रहे हैं, जो कि बहुत ही कठिन रास्ता है। तो इनसे मैंने रास्ता पूछा तो इन्होंने बोला था कि यहाँ, यहीं से सीधे नीचे जाओ, सामने है पत्थर और बहुत बड़ा पत्थर है सुनने में आया। देखा जाएगा कितना बड़ा होगा। ओ फाइनली दिख चुका है हमें पत्थर, ये वाला यार, वाह। सो फाइनली हमें पत्थर दिख चुका है और हम जा रहे हैं उसकी ओर। तो आप भी चले मेरे साथ, आ जाओ आ जाओ। सो गाइस इस पत्थर की ओर चलते चलते हमें कुछ अजीब सा पत्थर दिखा जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देख सके यार, ये इसका फेस मतलब कुछ और टाइप का पत्थर है और इसमें कुछ गुफा भी है यार। नज़दीक जाते हैं इसके, मतलब यहाँ पे भी था। ये देख सकते इसे मतलब कटा हुआ है कुछ, किसी और प्रकार का पत्थर है। फिलहाल देख चुका अपने पत्थर और जा रहे हैं हम शाल उस बड़े पत्थर जो कि मेन है, जिसपे जो कि भेड़िया वो आवाज़ देता था, उसकी ओर जा रहे हैं हम अब। सो गाइस उसी मतलब उसी प्रकार का ये भी पत्थर है जिस प्रकार के हमने मतलब टीवीज़ में देखा या मूवीज़ में देखा होता है कि वो ऊपर से प्लेन होता है और नीचे से, तो उसी की जैसा हमें ये पत्थर भी दिखा है जो कि मैंने आज लाइफ में पहली बार देखा। सो फाइनली पहुंच चुके हैं हम पत्थर के पास और यार ये देखो यार, इस पे पंजों के निशान भी हैं। और यहाँ से देता था वो आवाज़, मैं भी दूँ यार, नीचे देख के चक्कर आ रहा है। <laughs> सो यहाँ से आप नज़ारे देखो, मतलब यहाँ पे महफिल जमती होगी उनकी, और यहाँ से जो कि अपनी भाषा में कुछ बोलते हुए, जो भी यार मुझे थोड़ी ना आती है।
सो, यहाँ आके हमें जो खुशी मिल रही है ना यार क्या ही बोलूँ यार पहली बार इस जगह पे आया हूँ मैं और दिल को बहुत ही सुकून मिला क्योंकि यार पहली बार जब कोई इंसान किसी चीज़ को देखता है तो बहुत खुशी होती है। मैं आया तो shaalkai बहुत बार हूँ लेकिन यहाँ इस पत्थर पे आज मैं पहली बार खड़ा हूँ। ये देख सकते हैं आप लोग पहली बार इस पत्थर पे खड़ा हुआ कि मैं व्लॉग शूट कर रहा हूँ यार। और इसलिए बोल रहा हूँ कि जो जो मेरे चैनल पे नए जुड़ रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार प्लीज़। देखो यार कितनी प्यारी वीडियो आपके लिए ला रहा हूँ और अभी प्लान बन रहा है हमारा कि ईद के बाद जाएंगे हम tosamadan और tosamadan के बहुत प्यारे व्लॉग आने वाले हैं जो कि आपको देखने को मिलेंगे मेरे सिर्फ मेरे चैनल पे और किसी के चैनल पे नहीं देखने को मिलेंगे। हम वहाँ पे जो कि सर हैं बहुत तीन चार सर हैं वहाँ पे उनको भी घूमने वाले हैं और आपको दिखाएंगे कि tosamadan कितना बड़ा है कि उसको पूरा एक्सप्लोर करने की हम कोशिश करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख देना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी कीजिएगा ताकि वो भी इस चीज़ का लुत्फ़ उठा पाए जो कि आप उठा रहे हो। और यार क्या बोलते हैं इसको कमेंट कर देना लाइक कर देना और देखो यार और भी हम दिखाएंगे आपको यहाँ का कि क्या क्या नज़ारे और यहाँ के। सो गाइस जैसे ही मैं यहाँ से नीचे गया मेरी बहन ने बोला कि यार तेरा फ़ोटो शूट करते हो और जैसे ही मुझे यहाँ से नज़र पड़ी वाह यार कितना बड़ा है ये। मतलब ऊपर से इतना नहीं लगता लेकिन जब नीचे इंसान उड़ता ये उतरता है तो वाह यार मतलब दिन बन गया मेरा आज का। दे यार कितना बड़ा है ऊपर से मुझे लग रहा था यार उतना बड़ा नहीं है लेकिन जैसे ही नीचे आया तो मेरी नज़र पड़ी तो यार मैं तो चौंक गया। तो गाइस हम नज़दीक जाके देखते हैं कि ये कितना बड़ा है तो आ जाइए मेरे साथ। यार देख सकते हैं आप लोग कितना बड़ा है आ जाओ आ जाओ। मतलब यार मेरी हाइट जो है वो कि लगभग छः फुट के आसपास है और मेरा सर देखो यार पूरा इसके नीचे आ चुका हूँ और इसके नीचे इंसान मतलब रात गुजार सकता है अपनी अच्छे से आराम से मज़े में। इसको सामने से थोड़ा कवर करना है और देखो यार क्या डिज़ाइन है यार कुदरत के नज़ारे। और उस साइड का जंगल देख सकते हैं आप वो भी कितना प्यारा है यहाँ से दिख रहा है। और ऊपर के नज़ारे भी यार मतलब कुदरत को हम क्या ही मतलब उसका शुक्रिया अदा नहीं कर सकते हम जो कि किया है। अगर हम वो चीज़ें देखने को आए ना तो उसका कुछ वर्ड्स ही नहीं है मेरे पास वर्ड्स ख़त्म हो चुके हैं। आप खुद देख सकते हैं यार कितना खूबसूरत है यहाँ का नज़ारा। सो गाइस मेरा कज़न आया था हमारे साथ और वो ऊपर चढ़ के कुछ आवाज़ें दे रहा है तो सुनते हैं हम उसकी आवाज़ें।
देखेंगे क्या बोलने वाला है। चल बोल। बोलना।
चल कहीं।
सो गाइस इनका चलता है फ़ोटो शूट और मैं जाता हूँ थोड़ा सामने आगे देख के आता हूँ। मतलब इससे आगे कुछ थोड़ी ना है, कुछ है या नहीं है वो भी हम नोटिस कर लेंगे यार। फ़िलहाल जा रहे हैं हम और खुशी मिल चुकी है हमें जो कि हमने फाइनली we reach आज तक लाइफ में यार बहुत बार आया हूँ इधर लेकिन देखने को ये नज़ारा नहीं मिला। तो आज मिल गया मौका और मौके पे हमने चौका मार दिया। फ़िलहाल यहाँ से देखो आप नीचे। और यार सामने भी बहुत खूबसूरत है यार। ब्यूटी ऑफ़ nature जिसका हम शुक्रिया अदा नहीं कर पाते। देख लो यार, क्या ही मस्त है। वाह। और इस साइड मतलब सब, और ये पीछे देख लो, पीछे का देख लो यार, नीचे। पता क्या कटिंग की है, पूरा सर्कल टाइप में आ रहा है, नीचे से थोड़ा, यहाँ से फिर नीचे, है ना। तो आप लोग यहाँ से देखो, वाह यार। मतलब यार हर जिस साइड आ रहा हूँ ना मैं, उस साइड मुझे इतनी खूबसूरत जगह दिख रही है। क्या ही बोलें, क्या बोलें ही क्या। मतलब मेरे पास अल्फाज ख़त्म हो चुके हैं। तो इस हिसाब से आप सोच सकते हैं कि यार tosamadan जो कि किंग ऑफ मीडो माना जाता है, वो कैसा होगा। ये तो उसका मतलब उसके सामने कुछ भी नहीं है, इसकी खूबसूरती है ही नहीं कुछ उसके सामने। तो आप इसको देख सकते हैं ये कितना खूबसूरत, और वो tosamadan फिर कितना खूबसूरत होगा। यहाँ से देख सकते हैं आप शालकाई, ये पत्थर, मतलब कि यार ऊपर से वो जैसे फिल्मों में नहीं देखते इंसान, वैसा ही है, सेम वैसा ही है। तो जा रहे हैं हम यहाँ से वापस अपने फैमिली के पास, और फिर उनको लेके घर निकलना है वापस, बिकॉज़ टाइम बहुत हो चुका है और हमने एंजॉय भी बहुत कर लिया आज। जितना एंजॉय मैंने आज किया उतना कभी नहीं किया इस जगह पे। तो यहाँ पे मुझे कुछ दिखा यार, ये कुछ बनाया हुआ है, ये देखो। खैर जो भी है हमें क्या इससे लेना देना। जा रहे हैं हम वापस। मेरी फैमिली जा रही है इस साइड से और मैं जा रहा हूँ इस साइड से, मुझे गाड़ी लानी है तो फिर निकलते हैं घर के लिए। इतना ही था आज का व्लॉग।
उम्मीद है आप लोगों को मेरा आज का व्लॉग पसंद आया होगा।
नाराज़े अजयो नाराज़े अजयो नाराज़।
यहाँ पे तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, कमेंट कर देना और लाइक कर देना। और यार जो जो नया जुड़ रहा है मेरे साथ, मेरे चैनल पे, मेरी फैमिली में जो जो नया जुड़ रहा है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ताकि यार और और अच्छे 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 व्लॉग ला पाऊँ। और प्लान बन रहा है, जैसा कि मैंने आपको बोला ही कि मेरा प्लान बन रहा है तो उसमें मैदान जाने का, तो वहाँ का नज़ारा दिखाता हूँ, यहाँ वहाँ पे मछलियाँ भी है वो भी दिखाऊँगा आपको मैं, पकड़ेंगे भी। सो तब मिलते हैं आपको नए व्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय एंड अस्सलाम वालेकुम।